नमस्कार मैं हूजिया और आप देख रहे हैं दखबरदार नियूज और आज की ताज़तर इन सुर्खियां कुछ इस प्रकार हैं वोटिंग से पहले फिर दिल्ली में गोली बारी की खबर जफराफाद में चार राउंड की फाइरिंग दिल्ली विधासबा चुनाओं के लिए मतदान से एक दिन पहले फिर गोली बारी की खबरे दिल्ली के जफराबाद इलाके में एक दुकानदार का कहना है कि यहां चार राउंड फाइर हुए हैं आलाकी यह फाइरिंग नागरिक संसोधन एक्ट से जुड़े किसी भी प्रदर्शन को लेकर नहीं थी पुलिस की ओर से अभी इस घटना की जानकारी आना बांकी है कुलकता में हिरासत में लिये गए वीजेपी महासचिप कैलास विजयवरगी नागरिक संसोधन कानून के समर्थन में रैली निकाल रहे भारती जन्ता पार्टी के महासचिप कैलास विजयवरगी को हिरासत में ले लिया गया है पुलिस के मताविक हरमाड़ा थाना इलाके में पांच परवरी को जगड़ा हुआ था इस दोरान हो गया बासित कंभी रुप से खायल वा जम्मू कास्मीर के कुपवाड़ा जिले का रहने वाला था बासित का इलाज SMS अस्पताल में चल रहा था शुकरवार को उसकी मौत हो गई बासित की मौत के बाद SMS मर्शरी के बाहर कश्मीरी युवक जमा हुए और हंगामा किया मददान से पहले मनिस सोधिया का OSD रिस्वत लेते गिरफतार CBI ने रिस्वत लेते रंगे हातों गोपाल कृष्माधव नाम का एक सक्ष को गिरफतार किया है जानकारी के मुताविक या सक्ष दिल्ली के उपमुक मंत्री वनिस सोधिया का OSD बताया जा रहा है CBI ने गोपाल को एक टेक्स के मामले को निप्टाने के लिए दो लाग रुपे का रिस्वत लेते हुए रंगे हातों पकड़ा है मदद प्रदेस में व्यपारी की पत्नी की असलील सीडी मनाकर जीतू समेत आठ लोगों ने किया दुसकर्म मानुतसकरी और सामोहिक दुसकर्मों के मामलों में फरार सवा लाग के एनामी जीतू सोनी वा उनके सातियों के खिलाफ आजाद नगर पुलिस में एक महिला की रिपोर्ड पर दुसकर्म का एक और केस धज़ किया गया इसके साथ ही जीतू पर संतावन केस दर्ज हो चुके है महिला और उसके किराना वैपारी पती ने डीजी आई रूशी वर्धन मिश्र को बताया कि 2010 में शादी का जहासा देगा जीतू के साथ ही कृष्ण कुमार ने महिला के साथ दूसकर्म किया और सीडी बना ली बाद में उसने ये सीडी अपने साथियों को दे दी फिर उन लोगों ने भी उसे धमका कर उसके साथ दूसकर्म किया मद़ प्रदेश में चार हाउसिंग सुसाइटी का संचालक एक ही विक्ती मिली भगत कर पांश करोर रुपे में बेज दिये गए सोला फ्लैट बोपाल में सहकारिता विभाग के अभियान में राजधानी के चार सुसाइटी के फरजी बाड़े का खुलासा हुआ है इन सुसाइटी का करता धरता एक ही विक्ती है सहकारिता विभाग को सुचना दिये बिना ही इन सुसाइटी के कारयाले का पता बदल दिया गया जबकि इनकी जार्च हुई तो इस मामले का खुला सा हुआ गौर तलाफ है कि हाल में ही प्रदेश भर्में घपले के मामले सामने आये थे जबकि फील्ड पर गए बिना ही अधिकारियों ने ओडिट कर दिये थे SBI का होमलोन हुआ सस्ता एक साल में नौबी वैर व्याज की दरों में कटोती फले ही रिजर बैंक ने रापोरप में कटोती नहीं की हो लेकिन देश के सबसे बड़े बैंक भारती स्टेट बैंक ने लोन पर व्याज की दर्फ को कम कर दिया SBI की ओर से दी गई जानकारी के मताबिक सभी मैशरोटी अविदी वाले लोन पर सिमान्त कोस की लागत पर आधारित व्याजदर MCLR में 0.05 फिजदी की कटोती हो गई इस कटोती के बाद एक साल में मैशरोटी अविदी वाले लोन को MCLR कम होकर 7.85 प्रदिसत आ गया है